So इस वीडियो में BTR के बारे में बात करेंगे। बुरी तरह रटो, बिलीव तो रखो, नाम अनेक काम एक, और वो है पीजी एंट्रेंस एग्जाम की कंपटीशन को बढ़ाना। तो इस सेंटेंस को सुन के तुम्हें इतना पता चल गया होगा कि इस वीडियो में BTR की होने वाली है तारीफ। But we have to address some important and crucial questions about BTR. So in my personal opinion, BTR to me is like a brilliant and a complete extensive crash course like thing for PG entrance exams. तो Crash course वाली बात निकली है तो मैं अपनी एक पर्सनल स्टोरी बताना चाहता हूँ। तो जब मैं नीट यूजी के लिए प्रिपेयर कर रहा था, मेरी एग्जाम डेट थी seventh of May 2017 and exam के दो महीने पहले मैंने Nagpur के आकाश सेंटर में Crash course ज्वाइन किया था और वो मेरे लिए बहुत वर्थ it साबित हुआ। इसका रीज़न यही था कि मैंने एलेवन ट्वेल्थ की जो प्रिपरेशन जो मैंने अपने होम टाउन वर्धा में रह के की थी वो सीरियसली डेडिकेशन से की थी और उसी के वजह से मेरा बेस जो था प्रिपरेशन का वो बहुत स्ट्रांग था एंड उसी का फ़ायदा मुझे Crash course में मिला। तो यही चीज़ को हम कोरिलेट करेंगे BTR के साथ। एंड इसी से रिलेटेड सबसे ज़्यादा प्रचलित क्वेश्चन अबाउट BTR कि इस BTR enough का आंसर भी हमें इसी चीज़ से मिल जाता है। अगर मैंने नीट यूजी के टाइम पे सिर्फ ये सोचा होता कि यार आकाश का Crash course कर लूँगा मेरा एग्जाम निकल जाएगा, वैसा कभी नहीं होने वाला था। एक अच्छे Crash course के लिए तुम्हें उसका फ़ायदा अगर उठाना है तो तुम्हारी बेस प्रिपरेशन बहुत सॉलिड चाहिए। ड्यूरिंग पीजी प्रिपरेशन मेरी बेस जो था, मेरा सॉलिड प्रिपरेशन था from rapid revision notes and उसके ऊपर मैंने बिल्डअप किया BTR के साथ। So if you think like कि मैं सिर्फ BTR कर लूंगा बहुत अच्छे से एंड मेरा अंडर थाउजेंड रैंक आ जाएगा, then you are giving yourself false hopes. अगर हम डायरेक्ट BTR पे जंप करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि हमें कुछ नहीं समझेगा। Ma'am tries to explain everything, every high yielding point in a very concise manner. But अगर हमें मैम की टीचिंग का हंड्रेड परसेंट एसेंस चाहिए तो हमें एक सॉलिड प्रिपरेशन, एक सॉलिड बैकग्राउंड के साथ उतरना पड़ेगा BTR के अंदर, तब जाके एक्चुअली BTR का जो फायदा है, जो बेनिफिट है, वो एक्चुअल एग्जाम में झलकेगा। So the answer to this very very controversial question कि is BTR enough is directly no, it is not enough. BTR अगर तुम सिर्फ करोगे तुम्हारी प्रिपरेशन में कहीं ना कहीं चीज़ें मिस आउट होगी, इसलिए हमें Rapid revision के साथ मैंने बोला था कि BTR को कंबाइन करना है। अभी यहाँ पे थोड़ा मुझे और एक्सप्लेन करना चाहिए था प्रीवियस वीडियोस में। कंबाइन इन द सेंस मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि BTR की चीज़ें तुम Rapid revision में नोट डाउन एनोटेट करके रखो। For sake of example I wanted to mean कि if I am reading rapid revision notes of PSM, वो खत्म करने के तुरंत बाद मैं पीएसएम मॉड्यूल ऑफ BTR कर लूंगा। तो we have to do this one after the other. किसी की चीज़ किसमें लिखने की जरूरत नहीं है, बस हमें पढ़ना एक दूसरे के बाद है। इससे और इस अप्रोच से मुझे मेरी प्रिपरेशन में काफ़ी हेल्प हुई। और एक क्वेश्चन जो मैंने कमेंट सेक्शन में देखा था वो ये कि अगर हम Rapid revision करते हैं एंड साथ में then BTR करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें ओवरलैपिंग हैं, हम एक चीज़ को दो बार क्यों पढ़े। So take it as a advantage कि तुम high yielding points, high yielding topics एक रिवीजन साइकिल में दो बार तुम्हारी नज़र के सामने से जा रहे हैं, एक बार आरआर में पढ़ते हुए, एक बार BTR में पढ़ते हुए, तो तुम्हारी और अच्छे से स्ट्रेंथन होगी प्रिपरेशन। और दूसरा ऐसा सवाल जो मुझे मेरी प्रिपरेशन करते हुए समझ में आया कि अगर मैं Rapid revision नोट्स कर रहा हूँ तो मुझे कॉन्स्टेंटली ऐसा फीलिंग आती थी कि यार मैं कुछ मिस आउट तो नहीं कर रहा हूँ, कुछ रह तो नहीं रही है चीज़ें। तो इसी चीज़ को कॉम्प्लीमेंट करता है BTR. अगर कुछ चीज़ें आरआर में मिसिंग है तो वो आपको BTR से मिल जाएगी। तो इसको ऐसे समझा सकता हूँ कि मेरे neet pg के पेपर में एक सवाल आया था वॉन विलिब्रेंड डिसीज से रिलेटेड कि which of the following is not true about the same.
तो वो क्वेश्चन या वो फैक्ट आरआर में कहीं भी नहीं दिया था, बट वो मुझे नॉलेज मिली मेरे BTR से। वो भी मेन वीडियो में नहीं था, वो बोनस BTR में हमने कवर करके रखा था। तो उस ऐसे छोटे मोटे चीज़ें जो हमें मिस कर जाती है ना आरआर में, वो अगर BTR से मिल रही है तो मुझे एक सेंस ऑफ कंप्लीशन मिलता था, सेंस ऑफ फीलिंग आती थी कि मेरी प्रिपरेशन कंप्लीट हो रही है। अब आते हैं अगले सवाल पे कि who should buy it and when to buy it. When का आंसर ऐसा रहेगा कि अगर तुम अपने MBBS डेज में हो तो फिलहाल तुम्हें BTR की ज़रूरत नहीं है, तुम main videos, rapid revision videos and then PYQ के ऊपर फोकस कर सकते हो। तुम्हें अगर करना है तो करो, बट टाइम नहीं मिलेगा। And who should buy it, तो इसका आंसर मुझे अच्छे से एक्सप्लेन करना है कि अगर तुम डैम स्टूडेंट हो, कि if you are happy with DAMS and DBT, तुम्हें और कोई सोर्स की एक्स्ट्रा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर तुम्हें कुछ कमी लग रही है then you can look forward to BTR। But if you are online platform users जैसे मैरो, सेरेबेरम, प्रेप लैडर, तो इनके आरआर जब करोगे तो तुम सप्लीमेंट कर सकते हो इसमें BTR, वो तुम्हें काफ़ी अच्छा बेनिफिट प्रोवाइड करेगा। अभी आते हैं अगले सवाल के ऊपर कि how to use BTR efficiently. देखो, BTR not only provide you with subject videos, it also gives you compile module, test and discussions, mega NEET BTR series, छोटी कॉपी सीरीज। तो मुझे नहीं लगता पर्सनली कि तुम्हें ये सारी चीज़ें एक साथ एक जगह पे किसी और कोर्स में मिल सकती है। तो हम अपने रिवीजन साइकिल्स में जैसे सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट जाते हैं एंड देन BTR के नोट्स पढ़ते हैं। कंपाइल मॉड्यूल हमें अपनी रिवीजन साइकिल्स में स्टार्ट में करने की ज़रूरत नहीं है। जब तुम्हारी दो से तीन रिवीजन साइकिल हो जाएगी, मिनिमम दो रखो, उसके बाद तुम्हें ओवरऑल 19 सब्जेक्ट का एक अच्छा खासा आइडिया आ जाएगा कि अगर तुम्हें कंपाइल्ड ग्राफ का वीडियो देख रहे हो तो तुम्हें कम से कम 19 सब्जेक्ट में जो जो ग्राफ है उसका एक ओवरऑल अच्छा खासा आइडिया होना चाहिए, ताकि तुम अपनी नॉलेज को रिफाइन कर सको वो वीडियो देख के। एंड रही बात टेस्ट एंड डिस्कशंस की, तो हमें अपने रिवीजन साइकिल्स में जैसे जैसे ये सब्जेक्ट्स खत्म होते जा रहे हैं वैसे वैसे वो सब्जेक्ट्स की टेस्ट देख के हमें वीडियो डिस्कशन देख लेना है, ताकि हमारा वो सब्जेक्ट का क्लोजर मिल सके। रही बात मेगा नीट BTR, छोटी कॉपी सीरीज, ये हमें लास्ट रिवीजन साइकिल्स में ही अकोमोडेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये वोलाटाइल चीज़ें हैं मैम ने बताई, तो ये एग्जाम के जितना पास में कर सको उतना बेटर रहेगा। सो, आता है अभी एंडिंग वर्ड्स की तरफ। देखो, मैंने एक चीज़ नोटिस की है, जिसका भी फेलियर होता है एग्जाम में या एक्सपेक्टेड रैंक नहीं आता है, बहुत सारे लोग हमेशा सोर्सेज को ब्लेम करते हैं कि BTR अच्छा नहीं है, मैरो अच्छा नहीं है या कोई और अच्छा नहीं है। हमें खुद को भी एनालाइज करना चाहिए कि क्या हम कंसिस्टेंट थे, क्या हम डिसिप्लिन थे, क्या हमारी अप्रोच सही थी, और लास्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्या हमने एक अच्छी एग्जाम दी। हमेशा हम अपनी गलती किसी और पे डालने की कोशिश करते हैं, सोर्स को ब्लेम करने की कोशिश करते हैं। INICET में भी मैंने देखा था बहुत सारे लोग ऐसा बोल रहे थे कि BTR से तो कुछ क्वेश्चन आता ही नहीं है, BTR तो बकवास चीज़ है, बट वो खुद की गलतियों पे कभी रोशनी डालना ही नहीं चाहते, खुद की गलती कभी मानना ही नहीं चाहते कि शायद हमसे ही कुछ कमी रह गई होगी, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे सोर्सेज जो है वो अपने तौर से बेस्ट प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी उसमें हम कितना यूटिलाइज कर पाते हैं ये हमारे ऊपर है। तो we just have to improve कि हमसे कहाँ गलती हो रही है और वो गलती कैसे हम आगे ना दोहराएं। सो आई गेस BTR से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट, क्रूशियल, कंट्रोवर्शियल क्वेश्चंस को मैंने कोशिश की सॉल्व करने की, अपना एक्सपीरियंस बताने की। तो अगर मुझसे कुछ मिस आउट हो गया है तो you can let me know in the comment section below. And अभी तक जो भी प्रीवियस वीडियोस बनाए ना, मैंने तुम्हारे कमेंट्स देख के ही उनके टॉपिक्स पे ही बनाए हैं। सो अगर और तुम्हारी कोई क्वेरीज है तो feel free to ask, I am always there to help you out. So इस वीडियो को यही एंड करता हूँ। See you soon guys, till then जय हिंद and keep being strong.